नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer ravi gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम राहु और सूर्य का युति, जो जन्म पत्रिका में ग्रहण दोष उत्पन्न करता है, इसका प्रभाव मनुष्य के ऊपर क्या पड़ता है। और मैं आपको यह भी जानकारी दे दूंगा कि सूर्य और राहु की युति का प्रभाव लग्न भाव से लेकर के पूरे के पूरे द्वादश भाव में क्या होता है। यानी आपकी पत्रिका में सूर्य और राहु अगर साथ में विराजमान है तो इसका पूर्ण रूपेण तौर पे कौन सा फल आपके लग्न भाव से लेकर के द्वादश भाव के मध्य में मिलेगा, ये संपूर्ण जानकारी हम आपको दे देंगे। प्रिय दर्शकों देखिए, सूर्य जो है हमारे जीवन में आत्मा, पिता, सम्मान और हमारे जीवन में आत्मविश्वास के कारक होते हैं। सूर्य क्या है? धर्म है। राहु क्या है? अधर्म है। जो अपने जीवन में सूर्य की ख्याति से व्यक्ति जो है सम्मान और धन की प्राप्ति करता है। राहु की स्थितियां अगर कुंडली में अच्छा हो तो व्यक्ति धन तो प्राप्त कर सकता है, परंतु सम्मान नहीं प्राप्त कर सकता है। सूर्य पूरे के पूरे संसार में प्रत्येक व्यक्ति को ऊर्जा प्रदान करता है, शक्ति प्रदान करता है। और राहु जो है उसी शक्ति के बीच में छाया का काम करता है, जो प्रत्येक मनुष्य के अंदर सूर्य का सुप्रभाव को बढ़ने से रोकता है। तो व्यक्ति अपने जीवन में मानसिक तनाव, मानसिक अस्थिरताएं और साथ में क्रोध का, भ्रम का शिकार बन जाता है। सबसे महत्वपूर्ण बात एक चीज यह है, क्या वाकई में सूर्य का प्रभाव मनुष्य के ऊपर है? प्रिय दर्शकों, पहला बात तो सूर्य पिता के कारक है, जो हम लोगों के जन्मदाता है। और दूसरी बात, हम लोग के शरीर में हड्डी जिससे हम लोग खड़े हैं, हम लोग के शरीर में हृदय जिससे हम लोग सांस लेते हैं, हम लोग के शरीर में मस्तिष्क जिससे हम लोग सोचते हैं, और हम लोगों के शरीर में नेत्र जिससे हम लोग देखते हैं, इसके सीधे सूर्य कारक होते हैं। यानी अगर सूर्य पत्रिका में खराब हो जाए और राहु के द्वारा छाया लग जाए यानी ग्रहण लग जाए, तो निश्चित तौर पे इन सभी स्थितियां मनुष्य के शरीर में उत्पन्न होता है। अगर सूर्य पत्रिका में शुभ हो जाए तो व्यक्ति के अंदर एक चमक, एक आभा की स्थितियां उत्पन्न होती हैं। व्यक्ति के अंदर सूर्य प्रबल हो जाए तो व्यक्ति को उचित संतान की स्थितियां उत्पन्न होती हैं। सेक्सुअलिटी के बारे में वह बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुआ करते हैं। उनकी स्टेमिना की शक्ति बहुत ही अच्छी होती है प्रत्येक कर्म क्षेत्रों में। उनके संतान नाम रोशन करने वाले होते हैं और साथ में उनके पिता का सहयोग जीवन भर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति प्रशासनिक, मेडिकल और इसके अलावा कांच की वस्तुएं, कपड़े से रिलेटेड, कृषि संबंधित, इसके अलावा निश्चित तौर पे सेना से रिलेटेड काम करते हैं, तो यह सूर्य का प्रबलता फल लाभकारी होता है। लेकिन अगर साथ में राहु बैठ जाए तो इन सभी क्षेत्रों में सूर्य का फल पूर्ण रूपेण नहीं मिलता है।
मैं भाव के अनुसार फल बताने से पहले दो ज्ञान, दो महत्वपूर्ण ज्ञान आपको यह भी देना चाहूं कि अगर राहु और सूर्य की युति 5 डिग्री के आसपास में रहता है दोनों का, तो ये बहुत ही प्रबलता वाला होता है। और अगर यही इन दोनों के युति जो है 15 डिग्री से ऊपर या 5 और 27 डिग्री के मध्य में रहता है तो दूरी ज्यादा होने के कारण जो है राहु का सूर्य के ऊपर ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। और अगर यही राहु जो है सूर्य से ज्यादा डिग्री वाइज मजबूत हो जाए तो सूर्य को ग्रसित कर लेता है, और अगर राहु कमजोर हो और सूर्य ज्यादा प्रबल हो जाए तो राहु के प्रभाव पे भी कमी कर देते हैं। हालांकि यह प्रत्येक पत्रिका के अनुसार भिन्न भिन्न फल होते हैं, लेकिन मैं भाव के अनुसार आपको बता दूंगा तो आप ये अवश्य समझ जाइएगा कि एक्चुअल में जो है क्या क्या आपके ऊपर इसका प्रभाव पड़ता है। अंतिम समय में मैं वीडियो का कुछ कुछ महत्वपूर्ण उपाय भी बता दूंगा ताकि आपको समझने में और उपाय करने में बहुत ही आसानी हो। प्रिय दर्शकों देखिए, अगर आपकी कुंडली में लग्न में सूर्य विराजमान है, यानी पहले घर में विराजमान है, 5 नंबर और 1 नंबर पे है, तो सूर्य तो उच्च के हो जाएंगे, यहाँ पे राहु का प्रभाव कम पड़ेगा। और अगर 7 नंबर पे हो जाएंगे तो निश्चित तौर पे इसमें बहुत ज्यादा प्रभावशाली सूर्य हो जाता है। अगर लग्न में सूर्य और राहु विराजमान हो जाता है तो अपने जीवन में आप कठोर डिसीजन लेने में जो है आपको बाधा उत्पन्न होगा, पिता से मतभेद की स्थितियां उत्पन्न होंगी, आपकी बदनामी भी उतनी ही होगी जितना आपको सम्मान मिलेगा। सातवें घर पे दृष्टि पड़ने के कारण राहु और सूर्य का ग्रहण दोष जो है आपके जीवन में वैवाहिक जीवन को खराब करेगा, विवाह देर से होने की स्थितियों को उत्पन्न करेगा, आपके पैसे सेव नहीं हो पाएंगे, कुछ लोग जो है आपके ख्याति को हमेशा खराब करने की ओर पड़े रहेंगे और पंचम स्थान के अधिपति होने के कारण आपके जीवन में शिक्षा में बाधा और अस्वस्थता हमेशा जीवन में देखने को मिलेगा। ऐसी स्थितियों में आपको अपनी मानसिक चेतना को हमेशा बना करके रखना चाहिए और कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे आप बदनाम हो जाए और दूसरों की बातों में आकर के कोई भी बड़ा डिसीजन नहीं लेना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की युति द्वितीय स्थान पे हो जाता है तो यह आपके जीवन में कितना भी आप प्रयास कर लीजिए, परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके कम उम्र में आ जाते हैं, आपके परिवार के लोग ही आपके सबसे बड़े शत्रु होते हैं। इसके अलावा जो है आप कम उम्र से जो है पिता के वर्चस्व को, पिता के रिस्पॉन्सिबिलिटी को संभालना चालू कर देते हैं, पैसे सेव नहीं कर पाते हैं, निरंतर जो है आप जो है परिवार के खर्च में परेशान रहते हैं और आपके जीवन में इन दोनों के युति होने के कारण बहुत ज़्यादा आपके जीवन में प्रेम संबंध में सफलता नहीं हो पाता है और इलीगल रिलेशन में बदनामी और धन का पानी का जैसा खर्च होने की स्थितियां भी उत्पन्न होती हैं। ऐसी स्थितियों में अपने जीवन पे आपको वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए और प्रशासनिक अधिकारियों से मतभेद नहीं करना चाहिए। अपने कलीग, ऑफिस के लोग और मित्रों के साथ और रिश्तेदारों के साथ और आसपास के लोगों के साथ बहुत चालाकी से आपको अच्छे अच्छे निर्णय उनके समक्ष जो उनको पसंद है बोलना चाहिए और चुपचाप अपना काम निकालना चाहिए।
अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की युति जो है तृतीय घर में हो रहा है तो यह आपके पराक्रम को बढ़ाने वाला होता है, आपके जीवन में आत्मविश्वास को बढ़ाने वाला होता है। लेकिन शिक्षा में बहुत अस्थिरताएं भी देखने को मिलती हैं। खानदानी प्रॉपर्टी विवाद बहुत कम उम्र से ही आपके मत्थे पे जाकर के डोलना चालू कर देता है और इसके साथ में जो है आपके छोटे भाई बहन की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके सिर पे आते हैं और उनके कर्तव्य को पूर्ण रूपेण से आपको निभाना पड़ता है। ऐसी स्थितियों में सरकारी काम में आपको दिक्कत आती है, पॉलिटिक्स वगैरह में आपको दिक्कत होता है और सरकार के पास आपके पैसे फंसने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। तृतीय स्थान पे राहु और सूर्य के युति में, क्योंकि तृतीय स्थान में राहु प्रभावशाली होता है, तो आपके जीवन में जो है निश्चित तौर पे धन की प्राप्ति, आय की प्राप्ति में कोई कमी नहीं रहता है, आपको पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी। लेकिन निश्चित तौर पे राहु का पांचवा दृष्टि विवाह स्थान पे पड़ता है और सूर्य के द्वारा जो है राहु और सूर्य का ग्रहण दोष के कारण आपके जीवन में धन सुख समृद्धि में कमी नहीं होता, पर विवाह में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। अगर आपकी कुंडली में चतुर्थ स्थान में राहु और सूर्य की युति हो जाती है तो आप अपने जीवन में जो है सामाजिक पूर्ण रूपेण नहीं बन पाते हैं। समाज के लोगों से आपके अंदर थोड़ी ईर्ष्या की भावना उत्पन्न हो जाती है। अपने जीवन में भूमि, मकान, संपत्ति की प्राप्ति तो आप कर लेते हैं, लेकिन एक जगह पे स्टे नहीं कर पाते हैं। आप या तो एक शहर से दूसरा शहर या एक घर से दूसरे घर को चेंज करने की स्थितियां को उत्पन्न करते हैं। ससुराली पक्ष से मतभेद के साथ जो है आपके जीवन में आत्मविश्वास की बहुत ज़्यादा कमी होती है और अपने जीवन में बहुत दौलत होने के बाद भी आपको प्रॉपर्टी बनाने में बहुत ज़्यादा संघर्ष का सामना करना पड़ता है और आपकी माता ही कभी-कभी आपके खिलाफ बात करना प्रारंभ कर देती है। ऐसी स्थितियों में आपको जीवन में बहुत सोच-सोच के अपने काम को निकालना चाहिए और अपना पैसा किसी भी तरह बचाना चाहिए। क्षण भर में माता-पिता ही क्यों ना हो या परिवार के लोग ही क्यों ना हो, विश्वास नहीं करना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में सूर्य पंचम स्थान में बैठे हुए हैं राहु के साथ में, तो मैंने पहले ही बताया है कि सूर्य अगर 5 नंबर पे यानी सिंह राशि में या 1 नंबर पे उच्चस्थ है तो प्रभाव में कमी आएगी, लेकिन इसका मतलब ये मत सोचिएगा कि प्रभाव समाप्त हो जाएगा। अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु पंचम स्थान पे बैठा हुआ है तो निश्चित तौर पे जो है संतान सुखों में यह कमी करेगा। आप एक जगह पे प्रेम संबंध स्थितियों को कभी नहीं स्थापित कर पाइएगा। आपके जीवन में लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में हमेशा नुकसान की संभावनाएं बननी चालू हो जाएंगी। आप कितना भी पैसा कमा लीजिएगा या सरकारी कर्म क्षेत्रों में कितना भी तरक्की कर लीजिएगा, लेकिन निरंतर नौकरी में किसी न तो किसी कारण से बाधाएं उत्पन्न होती रहती हैं। आपके जीवन में ऐसी स्थितियों में आय की कमी कभी नहीं होगी, क्योंकि आय स्थान पे दो दो ग्रह जब देखता है तो पैसे की कमी कहीं से नहीं होती है। लेकिन समस्या ये हो जाता है कि आपके संतान या फिर आपके ही कुछ लोग जो होते हैं आपके पैसे का मिसयूज करते हैं और आपके संतान जो है आपके खिलाफ कभी-कभी बात करना चालू कर देते हैं और आपके सपोर्ट में भी बात नहीं करते हैं, यानी संतान के द्वारा भी जीवन में तनाव की स्थिति उत्पन्न होती है। ऐसी स्थितियों में आपको बहुत ही सोच समझ के चलना चाहिए। अब बुरे से बुरे स्थितियों में पूर्ण रूपेण संतान पे विश्वास करके रिस्पॉन्सिबिलिटी उनको नहीं देनी चाहिए।
अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की युति छठे स्थान पे बन जाता है तो छठे स्थान पे सूर्य भी कारक होते हैं और राहु भी कारक होते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अशुभ फल देगा, यानी आपके जीवन में धन दौलत की कहीं से कोई कमी नहीं होगी, बहुत पैसा आपके पास रहेगा, लेकिन आपके शत्रु भी उतने ही रहेंगे, आपको बदनाम करने वाले भी उतने ही लोग रहेंगे। इसके अलावा आपके पिता के द्वारा हमेशा मतभेद की स्थितियां उत्पन्न होंगी, आर्गुमेंट्स कभी पिता के साथ आपका समाप्त नहीं होगा, लेकिन रहना भी पिता के साथ में ही रहना है। इसके अलावा जो है छठे स्थान पे राहु और सूर्य की युति, आप कर्ज भी लीजिएगा और कर्ज को चुका भी दीजिएगा, लेकिन जीवन में अगर बहुत ज्यादा सफल होते हैं तो इनकम टैक्स वगैरह का बाधा या आत्मविश्वास कभी-कभी कमजोर होना या मन में नेगेटिव स्थिति या कभी-कभी सुसाइड अटेम्प्ट की स्थितियों को भी उत्पन्न करने वाला होता है और ऐसे युति वैवाहिक जीवन को भी डिस्टर्ब करते हैं। तो आप अपने जीवन में ऐसी स्थितियों में बहुत सोच समझ के चलिएगा और एक छोटा ही व्यक्ति क्यों ना हो, कभी भी उनसे शत्रुता मत करिएगा। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की युति सप्तम स्थान पे पड़ता है तो ये विवाह की बात अगर करें तो ये विवाह नहीं होने देता है। जनरली ऐसी स्थितियों में वैवाहिक जीवन तो सुखी नहीं होता, लेकिन पत्नी या पति जो आता है आपसे ज्यादा उम्र के आते हैं। अगर लड़कियां हैं तो कम उम्र की और लड़के हैं तो ज्यादा उम्र की महिलाओं से, मतलब लड़कियों से शादी होने की स्थिति उत्पन्न होती है, क्योंकि दोनों ग्रह जो है डाइवोर्सी ग्रह कहलाते हैं, दोनों ग्रह क्रूर है और पापी ग्रह है। अब यहाँ पे का फल बहुत डिफरेंट हो जाता है। देखिए, सातवें घर का राहु अपना काम तो करेगा सूर्य के साथ, ये शादी नहीं होने देगा, पार्टनरशिपिंग आपको नहीं जमने देगा, व्यापार में आपको इकलौता खुद ही आगे बढ़ना है क्योंकि पार्टनर तो आपको धोखा दे के आगे निकल जाएंगे। पेट की समस्या, यूरिन की समस्या, पाचन शक्ति की समस्या, कंटिन्यूज कभी-कभी आपको जो है समझ लीजिए कि लेटरिन होना, वोमिटिंग होने की स्थितियां भी कभी-कभी जीवन में उत्पन्न करता है। एक तथ्य यहाँ पे समझिएगा, राहु जब बैठता है सप्तम स्थान पे तो निश्चित तौर पे ये जो है आय स्थान को देखता है। तो जब ये आय स्थान को देखता है तो पैसे और धन दौलत में कमी नहीं होगी। व्हाइट मनी, ब्लैक मनी, विदेशी से विदेशी पैसा, एजेंट से पैसे बहुत देगा, लेकिन वैवाहिक जीवन से भी दूर रखेगा, आपके पिता से हमेशा आर्ग्यूमेंट्स करवाएगा, और अगर विवाह हो भी जाता है तो बहुत ज्यादा चांसेस होता है डाइवोर्स होने का। हालांकि सूर्य यहाँ पे कितना भी कोई भी राशि में बैठ जाए फिर भी फल यही मिलेगा, क्योंकि सातवें घर का सूर्य शुभ फलदायी नहीं होता है। हालांकि सप्तम स्थान का सूर्य, क्योंकि पंचम स्थान के कारक भी होते हैं वो, पंचमेश जब सप्तमेश होते हैं तो वैवाहिक जीवन में प्रेम संबंध स्थापित होगा, लेकिन अमरे अपने उम्र से बड़ी लड़कियों से स्थापित होगा। और ऐसे व्यक्ति कभी-कभी अपने जीवन साथी से दब के रहते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि कैसे मैनेज करना है, क्योंकि मैनेजिंग पावर तो सूर्य के पास है और सूर्य तो खराब हो जाता है। ऐसे स्थितियों में आपको बहुत सोच समझ के विवाह करना चाहिए, व्यापार किसी के अंधविश्वास में आकर के नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा जो सरकारी क्षेत्रों में है तो जो आपके सीनियर अधिकारी हैं उनको हमेशा मलाई मस्का लगाते रहिए, प्यार से बात करते रहिए, नहीं तो नौकरी छोड़ के घर में बैठ जाने वाला हाल हो जाता है।
अगर आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की युति अष्टम स्थान पे हो जाता है तो आपके समाज में मान सम्मान की कमी होती है। आप केस मुकदमा में फंसने की संभावनाएं होती हैं, सरकारी कामकाज में निरंतर बाधाएं उत्पन्न होती हैं, आपके द्वितीय संतान या प्रथम संतान को कष्ट की संभावनाएं होती हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा धन कमा रहे हैं तो गुप्त शत्रु भी उतने रहेंगे, इनकम टैक्स वगैरह का छापा भी उतना ही पड़ेगा, ससुराल पक्ष वाले आपके कभी सपोर्ट में बात ही नहीं करने वाले रहेंगे, पैरों में कष्ट और पेट की समस्याओं को यह परेशान करेगा। और दोनों की युति के कारण जो है द्वितीय स्थान पर दृष्टि चले जाने के कारण, कड़ुआहट के कारण जो है आपके पारिवारिक लोग भी आपको कभी-कभी सपोर्ट नहीं करते हैं। अगर आपकी कुंडली में अष्टम स्थान में सूर्य राहु की युति है तो खानदानी प्रॉपर्टी में कभी बात आगे मत बढ़ाइए, सनकने की बीमारी कभी मत अपने जीवन में लाने दीजिएगा और सोच समझ के निर्णय लीजिएगा। और अगर आपको कोई बदनाम भी करता है तो आपको सावधान रहना और कभी भी अपनी गुप्त बातें, मैं कितना कमाता हूँ या कमाती हूँ, कभी किसी को मत बताइएगा। वही लोगों को सरकारी तंत्र वाले लोग बाद में फिर इनकम टैक्स वगैरह से रिलेटेड परेशानी उत्पन्न करते हैं और डाइवोर्स और तलाक भी करवाता है, तो सोच समझ के। अगर आपकी कुंडली में राहु और सूर्य की युति भाग्य स्थान में बैठ जाता है तो भाग्य स्थान में राहु तो पितृ दोष उत्पन्न कर देता है और सूर्य के साथ तो ऐसे भी राहु ग्रहण दोष उत्पन्न कर देता है। तो आपके जो सीनियर अधिकारी होते हैं निरंतर बाधाएं उत्पन्न करेगा। आपके जीवन में धन और दौलत की कमी नहीं रहेगी। आप तंत्र मंत्र को भी मानने वाले रहिएगा, लेकिन आप पूर्ण रूपेण धर्म पर विश्वास करने वाले नहीं रहिएगा। आपके पिता से आर्ग्यूमेंट्स कभी जीवन में समाप्त नहीं होंगे। दूसरों के दिखावे के लिए आप भले ही कितना भी पूजा पाठ कर लीजिए, लेकिन आपको पूर्ण रूपेण पूजा पाठ में कभी मन नहीं लगने वाला रहेगा। इसके अलावा जो है आपके अंदर, क्योंकि सूर्य आत्मा के कारक है, कोई कितना भी कष्ट में आ जाए, आपके पिता ही कष्ट में क्यों ना आ जाए, आपके संतानी कष्ट क्यों ना आ जाए, तो आप अपने जीवन में पूर्ण रूपेण किसी से अपने दुख को साझा नहीं कर सकते हैं और दूसरे के भी फीलिंग से उतना लेना देना नहीं होता है, क्योंकि ये दोनों आपको मानसिक तौर पर बहुत कठोर बना देता है। जब सूर्य और राहु की युति भाग्य स्थान पे होती है तो आपको अपने जीवन में किसी भी हाल में जो है बुरे से बुरी स्थितियों में भी अपने पिता और अपने सीनियर अधिकारियों से या गवर्नमेंट से रिलेटेड किसी भी उच्च अधिकारियों से मतभेद नहीं करना चाहिए, नहीं तो वही लोग के द्वारा बाद में बड़ा नुकसान की संभावनाएं बनती हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु और सूर्य की युति कर्म क्षेत्रों पे आ जाता है तो देखिए ये दसवां घर होता है, तो दसवें घर में बैठ जाएगा तो सरकारी कर्म क्षेत्र वालों से हमेशा विवाद रहेंगे। आप अपने लॉजिक के कारण, अपने अपने कह सकता हूं विचारों के कारण हमेशा लोगों से आर्ग्यूमेंट्स करने की स्थितियां उत्पन्न करेंगे। आपके मिता, आपके माता हो या पिता हो या फिर आप स्वयं क्यों ना हो, हृदय से रिलेटेड समस्या या माता को भी स्वास्थ्य खराब, यानी माता और पिता के दोनों के स्वास्थ्य के कारण जीवन भर कुछ न तो कुछ कारण से पैसा आपका खर्च होता रहता है। आप बहुत सक्सेस करते हैं, विदेश यात्रा भी आपको बहुत मिलती है, क्रिमिनल से लेकर के पॉलिटिशियन से लेकर के प्रशासनिक अधिकारियों से आपका संपर्क रहता है, लेकिन कितना भी कुछ हो जाए आप अपने जीवन में जो है धन तो बहुत कमा लेते हैं, लेकिन उतना इज्जत नहीं कमा पाते हैं। और जीवन के अंतिम पड़ाव में जो है कभी-कभी आपको बड़ा चूक होने के कारण नुकसान का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि अहंकारी भी बना देता है। इसके अलावा अगर राहु और सूर्य की युति आपकी कुंडली में आय स्थान में हो जाता है तो ये ग्रहण दोष तो हो गया, तो आप क्या है कि आपको बड़े भाई बहनों का, चाचाओं का सपोर्ट नहीं मिलेगा। आप अपने जीवन में स्वयं से बहुत कम उम्र से विदेश यात्रा से वगैरह धन भी कमाइएगा। आप अपने जीवन में जो है ए, कह सकता हूं कि दो नंबर से लेकर इलीगल काम तक पैसे बहुत कमाइएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए राहु और सूर्य की दृष्टि दो जगह पे पड़ती है। सूर्य जो है निश्चित तौर पे पांचवें घर को देखता है सातवीं दृष्टि से, और राहु जो है नौवीं दृष्टि से सातवें स्थान को देखता है, और सूर्य पंचम स्थान को देखता है सातवीं दृष्टि से पांचवें घर को, और राहु नौवीं दृष्टि से सातवें घर को देखता है। मतलब दौलत बहुत रहेगा लेकिन संतान सुख में बाधा, या आप संतान की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे पूर्ण रूप में ध्यान नहीं दे पाते हैं, और वैवाहिक विवाह भी लेट से होता है, और वैवाहिक जीवन में भी कभी कभी शक की भावनाओं को उत्पन्न करने वाला होता है। आपकी कुंडली में सूर्य और राहु की स्थिति जब द्वादश में हो जाती है तो आप अपने जीवन में आपके शिक्षा अधूरे छूट जाते हैं और दूसरों के व्यर्थ के चक्करों में आप केस मुकदमा के चक्कर में फंस जाते हैं। जबरदस्त कर्ज के योग आपके जीवन में उत्पन्न होने लगता है। हाँ, वो बात अलग है कि अगर सूर्य एक नंबर पे या पांच नंबर पे बैठ जाए तो ये फल पूर्ण रूप में नहीं प्राप्त होगा, उससे रिलेटेड फल जरूर मिलेगा लेकिन उतना नहीं मिलेगा, ये मैंने शुरू से ही कहा है आपको। इसके अलावा सूर्य और राहु के युति जब द्वादश हो जाएंगे तब कितना भी कमा लीजिए पैसे नहीं टिकेंगे, आपके संतान आपसे दूर रहा करेंगे, आप हमेशा मेंटली टेंशन की स्थितियों में रहेंगे। इसके अलावा जो है आपके पैसे कुछ लोग लेके भाग जाएंगे। मेडिकल के क्षेत्र में या प्रशासनिक क्षेत्रों में यह दिक्कत उत्पन्न करता है और साथ में जीवन के किस और किस तरीके से जाए इस पूर्ण रूपेण परिस्थिति को ठीक नहीं रहने देता है। इसीलिए सूर्य और राहु की स्थिति द्वादश स्थान का शुभ नहीं होता है। आपको जीवन में हमेशा केस मुकदमा, कर्ज से और गलत प्रेम के चक्कर में नहीं फंसना चाहिए, नहीं तो इंसान बहुत बर्बाद हो जाता है। दर्शकों, अब देखिए उपाय की बात करते हैं। राहु और जब सूर्य बैठेगा तो सूर्य जो है राहु के कारण सूर्य का अभाव में कमजोरी आएगा। तो जब भी आपकी पत्रिका में राहु और सूर्य साथ में बैठ जाए ना, तो आप कभी भी जो है ना रविवार के दिन किसी से भी कोई दान मत लिया कीजिए। किसी भी हाल में रविवार के दिन सूर्य को जो है सूर्य के संबंधित वस्तुओं का दान मत करिए। देखिए आपको तो सूर्य को प्रबल करना है, सूर्य हम लोग के बॉडी का स्ट्रक्चर है, मस्तिष्क है, हृदय है, हमें जीवन में संपत्ति है, संतान है और पिता है। तो अब सूर्य ऑलरेडी राहु को, राहु जो है सूर्य को ऑलरेडी खराब करके रखा है, आप सूर्य से संबंधित दान करिएगा तो आप बर्बाद हो जाइएगा। इसीलिए जो है हमेशा जो है रविवार के दिन सूर्य को जल दीजिए, लाल रोड़ी या चंदन का तिलक जीवन में हमेशा लगाइए, आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ हमेशा कीजिए। अगर आप बहुत प्रयास कर सकते हैं तो अपने जीवन में सोना रिंग फिंगर में सोने की के एक जो है रिंग फिंगर में अंगूठी या कड़ा या चैन हमेशा पहन करके रखिए। इसके अलावा प्रेम जाल में और अपने संतान के व्यर्थ के बातों पे मत फंसिएगा। किसी भी स्थितियों में अगर आपके पास पैसे हैं तो पूर्ण रूपेण धन पिता को मत दीजिएगा, हो सकता है कि बाद में दिक्कत हो जाए। तो एक तालमेल और एक स्थितियों को बना करके रखिएगा। रविवार के दिन जो है अपने जीवन में प्रयास करना चाहिए गाजर की हलवा आपको ज्यादा से ज्यादा खाने का, ये कोशिश करना चाहिए।
प्रिय दर्शकों, राहु और सूर्य की युति के कारण जो ग्रहण योग बनता है, इसका पूर्ण रूपेण फल मैंने आपके सामने फोरकास्ट किया है। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आएंगे अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।